Okay, welcome student, जिस तरीके से, okay, my name is Suravis Singh, I am here to revise the material science course और dear student, जिस तरीके से मैं revise कराती जा रही हूँ, please previous year की question को भी एक पर go through हो लीजे ये video देखने से पहले मैं आपको बहुत clear कर देना चाहती हूँ कि मैं आपको detail में information नहीं दे रही हूँ ये एक revision class है जो students की demand पर मैंने बनाया हुआ है material science का तो अभी मैं बात करती हूँ यहाँ पर ferro electric और ferro magnetic की से comparison basis पर ये classes है तो आपको समझने में बहुत असानी होगी तो ये क्या होता है जो ferro electric होते हैं ये क्या होता है कि आपका stresses curve को follow करते हैं stresses curve का मतलब है कि जिस पाथ से electric field बढ़ने पर polarization होगा से हम उसी पाथ को ये follow नहीं करेगा ये कोई और पाथ follow करेगा अगर हम electric field को कम करते हैं तो तो यहाँ पर polarization का formula होता है epsilon naught c t minus theta अप अप तीटा इसको हम बोलते है क्यूरी विस लॉबी इसके example आपके आजाते हैं बीए टी आयो थ्री पीप टी आयो थ्री कीडीप अलमन सोडियम नाइट्रेट रॉकेट सॉल्ट इसको बोलते हैं क्यूरी टेंप्रेचर की बाद जो है हमारा जो भी आपका फेरो एलक्ट्रिक है वो क्या होता है पीजो लग्ट्रो की प्रापरटी को शो होने शो करने बिलग में भी चा की लोल बोलो है कि में अटको करें को भिम इधे टी़ की में सक्ष्य प्रीकाते हुआटे-चे म की डाजाएं की आपार वी फईल्ट्र और शो करती है प्रीजिज कुछ निक्री त्रीचर फोरगेशन पीशंन इसक्रां चोक्र्रिट बहुत ही इंपोर्टेंट एक्योरी टेंपरेचर टेक है तो यह चीज आध्यान रखियेगा यह कुशन आपके आ सकते हैं इलेक्ट्रोनिक्स में ऐसे कुशन बहुत ही ज्यादा पूछे गया हैं तो नेक्स टॉपिक में शुरू करते हैं मैं समझने में आसानी होगी यह फैर्यर्यों कि यह फैर्यू आपकी इस में हो है कि ये संन है कि दा करता है इस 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 तन कह दोज्ग से जोग एक्वल होता है यह क्या हो पीज एलंको नहीं हें सब्सक्राया आद इस थो इसे थेटेंप रिए काईनड किस टेंप्रेचर के बाद नियल थेउन प्रेचर के बाद एंपिध चक्रेचबर्यक्ष र labels बशित्त रिए प्यों कअ आधा तो वहां पर क्यों ही temperature आ रहा था अब अब दिस टेंपरेचर फिर यह पर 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 अब अब इस इस पिल जो इलक्रिक लीट जाइडो निटरेट सोडियम निटरेट एडीप के एग्जांपल अब जरूरी आद कर लिजएगाः एग्जांपल बहुत बेनिफिशल होते हैं अरह परियरे पितों के बारे में बात करते हैं तो यह पर मैंट Πो रखते हैं बेर जैसे मीं की आहाएं से फिरेशा मोनगेशन एक सरे देजिए मेल उस तैनिम ऊनगे थर जया को बापोटी से अर्पिर्वॉट पीजोएलेक्रिक मटेरियल है यह क्या होता है कि यहां पे दो टेंप्रेचर है जिस टेंप्रेचर के बाद यह दो क्यूरी टेंप्रेचर है माइनस 18 डिरी 23 degree centigrade है इसको क्यूरी temperature कहते है KDP है यह भी आपके क्यूरी temperature को show करता है 123 degree centigrade पर कर इसकी properties बदल जाती है तो यह सारी आप example याद रखीजिएगा सबसे चीजामपल है piezoelectric material का silicate tetrahedral इसका example है hexagonal prism with pyramidal attached at both sides टेक है और 80 cut making angle 35 degree तो यहाँ पर क्या आता है कि दो cut माने जाते है 80 cut and BT cut टेक है y cut 80 cut and y cut तो 80 cut 35 degree पर सेम है यहाँ कोशिन पूछा गया है कि 80 cut कितने angle पर लगता है तो you will see जो 80 कट है वो आपका 35 degree 15 एंगल पर लगता है जैड एकसस के साथ लगता है ठीक है और यह यूज करते हैं कहां पर high frequency stability में यूज करते हैं वाइड रेंज में जो bt कट होता है वो 49 degree पर लगता है जैड एकसस के साथ ही है ठीक है और यह क्या आता है crystal with higher frequency यह जैसे used for crystal with higher frequency than 80 तो यह safe important points लिखे हैं जो एकसाम में अभी तक पूछे गया है स्वारे स्टूटेंट यह थोड़ा सब आगे-आगे इस लाइड मेरी यहां के बात कर रहे थे मैं यहां पर यह चीज यह आप यह प्लीज इसको याद रखिएगा यह तो बहुत ही beneficial है और यहां पर अगर हम बात करते हैं कि जैसे जैसे हमारा QF factor बढ़ता जाएगा 20,000, 30,000 हो और वैसे वैसे हमारा graph क्या हो जाएगा sharp होता जाएगा quality factor QF is representing by quality factor 20,000 से 2,000,000 के वीच में इसकी value होती है तो यह सब चीज है basic information यह सारे information मैंने previous year के question के basis पर select की हुई है तो यह आपके लिए बहुत ही ज्यादा beneficial है next मैं बात करते हूँ fairy magnetic की यह क्या होता है कि इसमें यह जैसे आपका अगर मैं बात करूँ यहां पर क्या थे कि डाइपोल तोनों बराबर थे अगर हम anti ferromagnetic की बात कर रहे है जबकि यहां पर क्या होता है एक बड़ा और एक छोटा होता है तो not equal तो यहां पर क्या है जो आपका magnetic magnetization है वो क्या होता है zero नहीं होता है fairy up to critical temperature and after that para magnetic material होते है high DC resistivity होती है इसके property जरूर कुछी जाती है fairy magnetic को ferrite भी कहते है high DC resistivity दिन ferro ferro से ज़्यादा होती है इसके resistivity और यहां पर less eddy current loss होता है please student यह properties को याद कर लीजेगा क्योंकि properties से ही question आते है use for the construction of core of high frequency transformer most most important line is this कि frequency tower of transformer के लिए कौन से material यूज़ करते है तो आप बोलोगे fairy magnetic material use करते है इसके property होती है high resistivity permeability और dielectric constant यह सारे high है याद रख लिज़ेगा student यह मैंने अपने note से बनाया है तो यह बहुत ही ज़्यादा important है high resistivity होता high permeability क्या low होता है low dielectric loss होता देखो मैंने IES का लिखा भी है क्योंकि यह छोटा सा IES यह represent कर रहा है कि यह question आया हुआ है कि जो fairy magnetic है उसके चार option देदेंगे high AD current loss high resistivity तो आप क्या बोलोगे second first option first line is wrong low AD current loss होता है low dielectric loss होता है classification में आता है hard ferrite, soft ferrite hard ferrite क्या होता है permanent magnet में use के जाता है इसके high curative field होती है curative field का मतलब है कि यह जो graph है वो चोड़ा होगा थोड़ा सा इस type से जो भी curative loss का है इसमें क्या होता है low curative field होती है soft ferrite में और यहाँ पर यह construction high frequency transformer के construction के लिए use किया जाता है student make time to the point revise करा रही हो यह बहुत ही important यह जो lines लिखी हुई है 110% important है प्लीज इस चीज को revise करके जाएगा अब example में पूछ दिया जाएगा कि nickel zinc ferrite किसका example है hard ferrite का है soft ferrite का then you will say this is the example of soft ferrite तो hopefully आपको यह चीज clear हो गई होगी इसके बाद हमारा आता है rectangle ferrite or microwave ferrite यह जो करते है और यह magnetic memory में यूज होता है इससे जाद इसमें नहीं पढ़ना है जो कर्व अभी तक आप sorry student again this is mistake from my side थोड़ा सा भी गलत क्लिक हो जाता है तो यह से अभी तक आप यह वाला हिस्ट्रेस कर पढ़ रहते अगर rectangle की बात करते है तो यह वाला हिस्ट्रेस कर भी होता है जैसा कि मैंने दिफाया है इसको ferrox cube भी कहते है example याद कर लिजेगा magnesium ferrite में यह कर भी होता है फिर आता है microwave ferrite यह आपका micro frequency के लिए use होता है at this frequency the electromagnetic wave interact with the spin magnetic movement of electron due to which plane of polarization of electromagnetic wave get rotated by some angle that is called ferrady rotation तो यह याद कर लिजेगा कि आपका जो ferrite होता है वो basically कितनी टाइप का होता है यहाँ पे hard ferrite, soft ferrite हो गया फिर हम बात करते है rectangle ferrite और microwave ferrite की तो यह सारे example है और आपको समझ में आ गया होगा ferrite from garnet से कैसे बनाते है यह formula है ferrite from magnetic से कैसे बनाते है यह formula है यह बहुत ही important है ferrite आपका जिसमें से question आ सकता है question आपका इस तरीके से बना होता है कि high frequency transformer के लिए construction अगर high frequency transformer को contract करना है तो हम कौन सा ferrite यूज़ करते है तो you will specify soft ferrite यूज़ करते है तो student अगर videos पसंद आ रहे है तो please like and comment because आपके comment की basis पर ही मैं आगे की video बनाऊंगे otherwise I will skip this topic thank you